Hello friends, welcome to my YouTube channel Industrial Solutions with Prashant. Friends, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं AC 2 wire sensors connection. इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे हम AC 2 wire sensors की प्रैक्टिकल वायरिंग करते हैं। साथ ही फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ कॉन्सेप्ट भी क्लियर कराऊंगा रिगार्डिंग AC 2 wire sensors कि क्यों हम AC 2 wire sensors में पहले हम एक Relay को कनेक्ट करते हैं और उस Relay के थ्रू हम अपने load को Operate कराते हैं। साथ ही हम जानेंगे कि कौन सी Relay का हम यूज करते हैं AC 2 wire sensors के साथ। तो चलिए फ्रेंड, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और हम डायरेक्टली अपनी वीडियो पे आते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड मैं आपको बताना चाहूंगा, इस तरह के AC 2 wire sensors आपने इंडस्ट्रीज में जरूर देखे होंगे। क्या होता है फ्रेंड, इसके अंदर एक यूनिवर्सल चीज होती है। इसमें जो आपका ये ब्राउन कलर का वायर दिख रहा है फ्रेंड, ये ब्राउन, और एक होता है आपका ब्लू कलर का वायर। तो AC 2 wire sensors के अंदर यही कलर कोडिंग मिलती है, चाहे वो कोई सी भी कंपनी का हो, ऑटोनिक्स का हो, ओमरॉन का हो या फिर डॉल्फिन कंपनी का हो। एक वायर आपका ब्राउन होगा और दूसरा वायर आपका ब्लू होगा। चलिए फ्रेंड, अब हम बात करते हैं AC 2 wire sensor को कैसे कनेक्ट करते हैं। एक चीज का ध्यान रखना फ्रेंड, जो भी आपके AC 2 wire sensors होते हैं ये हमेशा सीरीज में कनेक्ट करते हैं हम load के साथ। किसमें? Series with load. ये हमेशा आपको फ्रेंड ध्यान रखना है, AC 2 wire sensors को हम कनेक्ट करेंगे सीरीज में विद load. अब मैं आपको बताता हूं फ्रेंड कि किस तरह से ये सेंसर्स काम करते हैं। मान के चलिए फ्रेंड, ये आपका कोई भी AC 2 wire sensor है। अब मैंने बता ही दिया आपको, इसके अंदर जो कलर कोडिंग रहती है, एक आपका ब्लू वायर होता है और एक आपका ब्राउन कलर का वायर होता है। अब डायरेक्टली आप इनको कनेक्ट नहीं करोगे फ्रेंड 220 वोल्ट सप्लाई, जैसे मैंने आपको ऊपर बताया है एसी सेंसर्स को हम कैसे कनेक्ट करेंगे सीरीज में load के थ्रू। तो कॉन्सेप्ट क्या होता है फ्रेंड, मान लीजिए यहां से आपके पास कोई भी सप्लाई आ रही है 220 वोल्ट की, मतलब कि एसी सप्लाई आ रही है। अगर आप ब्राउन वाले वायर पे या कोई से भी वायर पे, मान लीजिए हम अगर ब्राउन वाले वायर पे कनेक्ट करते हैं कौन सा वायर, लाइव वायर, तो जब भी इसके सामने कोई टारगेट आएगा, मान लीजिए जैसे हमारा टारगेट आया, sensor Operate होगा, यहां भी आपको क्या मिलेगा, लाइव वायर। ये क्या हो रहा है फ्रेंड, जैसे आप किसी भी वायर, अगर आप मान लीजिए ब्लू वाले को हम लाइव वायर देंगे, टारगेट जैसे इसके सामने आएगा सेंसर के सामने, तो ब्राउन वाले वायर में आपको 220 वोल्ट मिलेगा। ऐसा क्यों होता है फ्रेंड, इसके अंदर क्या होता है, सेंसर के अंदर ये ऐसे एनओ सरफेस होती है और ये इसके साथ दूसरे वायर से कनेक्ट होता है। अब इसके अंदर थायरिस्टर्स वगैरह होते हैं, ट्रांजिस्टर, डायोड वगैरह होते हैं। जैसी टारगेट इसके सामने आएगा तो ये एनओ किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एनसी में। तो इस तरह से आपकी सप्लाई कनेक्ट हो जाती है इंटरनली। तो अगर आप इस वाले वायर पे लाइव वायर देंगे, जैसी टारगेट आएगा वो सेंस करेगा और आपको यहाँ भी लाइव वायर मिल जाएगा। ये तो होती है आपकी internal operation of AC 2 wire sensor.
अब Friends मैं आपको वो वाला कॉन्सेप्ट क्लियर कराता हूँ जो मैंने बताया था कि हम पहले Relay को कनेक्ट कराते हैं, फिर एक किसी लोड को हम कनेक्ट करते हैं, ऑपरेट कराते हैं उस Relay के थ्रू। मान लीजिए अगर हम कोई भी लोड लें, ये आपका 100 वोल्ट वाला बल्ब है, 100 वोल्ट का बल्ब, इसको हमने 220 वोल्ट सप्लाई दी, 220 वोल्ट एसी, किसके थ्रू? एक Proximity Sensor के थ्रू। ये आपका कोई भी एक Proximity Sensor है, इसके थ्रू आपने इसको सप्लाई कर दिया है, ठीक है। अब क्या होगा फ्रेंड, जैसे ही आप इस बल्ब को ऑपरेट कराएंगे, इस sensor के आगे कोई टारगेट आएगा, सडनली ये बल्ब ग्लो कर जाएगा। मान लीजिए अब हम जानते हैं एक चीज़, जो 100 वॉट के बल्ब होते हैं ये फ्रेंड 0.8 से 1 एम्पियर के आसपास का करंट ड्रॉ करते हैं। अब कनेक्शन क्या हो, कैसे होते हैं AC 2 wire के, मैंने बताया था ऊपर सीरीज में। और आप चीज़ जानते हो, हमेशा एक चीज़ आपको पता ही है स्टार्ट से ही कॉन्सेप्ट, सीरीज के अंदर करंट सेम रहता है, तो इसके थ्रू भी कितना करंट जा रहा है, 0.8 एम्पियर फिर 1 एम्पियर, तो आपका जो sensor के थ्रू भी करंट कितना जाएगा, 1 एम्पियर। और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि AC 2 wire sensor है, इसकी आप ऊपर ये देख सकते हैं वोल्टेज रेटिंग, साथ ही इसका जो लोड बियरिंग कैपेसिटी वो कितनी है, 500 मिली एम्पियर, मतलब कि 0.5 एम्पियर। अगर इससे ऊपर का आपका लोड होगा या इससे ऊपर करंट ड्रॉ होगा किसके थ्रू, sensor के थ्रू, तो आपका sensor खराब हो जाएगा। इसीलिए जब भी आपके जो लोड होते हैं, अगर वो बड़े एम्पियर रेटिंग के लोड हैं और उसको आप डायरेक्टली कनेक्ट करा दोगे सेंसर्स के थ्रू सीरीज में, तो आपका sensor खराब हो जाएगा। हाँ, अगर आपकी लोड 0.5 मिली एम्पियर से कम करंट ले रहा है तो आप इसको ऐसे कनेक्ट करा सकते हो, डायरेक्टली sensor को लोड के साथ सीरीज में कनेक्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आपका लोड बड़ा है तो आप क्या करोगे, पहले एक Relay को कनेक्ट कराओगे बल्ब की जगह, और उस Relay के थ्रू हम कनेक्ट करेंगे अपने कोई भी लोड को, मान लीजिए बल्ब हो या फिर कोई भी आपका लोड, कैसा भी लोड हो सकता है। दूसरा क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है फ्रेंड, जो आपकी Relay है, हम कौन सी Relay यूज करेंगे, हम वायर sensor कौन सा यूज कर रहे हैं, AC 2 wire sensor, तो हम जो Relay यूज करेंगे वो भी एसी 220 वोल्ट वाली Relay होगी। अब आप जानते हैं फ्रेंड्स, Relay के ऊपर भी उसकी एक रेटिंग होती है, अगर आप 5 एम्पियर की Relay करोगे यूज तो आप 5 एम्पियर तक का लोड कनेक्ट करा सकते हो, मतलब ऑपरेट करा सकते हो Relay के थ्रू। तो जो भी आपकी Relay होगी वो एसी वाली होगी, और उस Relay की जो भी आपकी रेटिंग होगी उस रेटिंग तक का ही आप sensor यूज करेंगे। जैसे कि फ्रेंड ये आपकी Relay है एम वाई टू एन, जो कि 5 एम्पियर तक का लोड ले सकती है, तो हम इसको अगर यूज़ करेंगे इस Relay को, तो हम कितने एम्पियर तक का लोड कनेक्ट कर सक-, करा सकते हैं, 5 एम्पियर तक का। तो ये सारी बेसिक बातें कंप्लीट हो चुकी हैं फ्रेंड। अब हम समझते हैं प्रैक्टिकल कनेक्शंस जो वायरिंग है वो किस तरह से करते हैं हम AC 2 wire की। तो मान लीजिए फ्रेंड, ये मैंने आपका कोई sensor ले लिया है, ये कौन सा sensor है, AC 2 wire sensor है।
ये हो गया। अब इसके जो हमारे कलर कोडिंग होती है वायर की, वो भी हम ड्रॉ कर लेते हैं। एक ब्राउन वायर होता है आपका ब्राउन, और दूसरा वायर कौन सा होता है फ्रेंड्स, ब्लू। ये मैंने कर दिया ब्लू वायर। मान के चलिए ये आपकी यहाँ से 220 वोल्ट एसी सप्लाई आपको मिल रही है। एक आपका न्यूट्रल पॉइंट होगा, एक आपका लाइव वायर होगा। ये आपका लाइव वाला है, दूसरा ये आपका न्यूट्रल पॉइंट है। फ्रेंड, जो मैंने आपको ये Relay दिखाई थी, हल्का सा मैं इसके वायरिंग के बेसिक्स आपको बता देता हूँ ताकि आपको वीडियो समझने में आसानी रहेगी। जो ये पिन्स होती हैं फ्रेंड, इस Relay के बेस पे कुछ पिन नंबर रहते हैं, जैसे कि 13 और 14 नंबर होते हैं, ये आपकी सप्लाई पिन्स होती हैं जिस पे आप सप्लाई कनेक्ट करते हैं। 9 नंबर की पिन होती है इसकी कॉमन, और वहीं जो आपकी 5 नंबर की पिन होती है एनओ। बस इन 4 पिन का ही हम यूज़ करेंगे, 13, 14, 9 नंबर एनओ, सॉरी कॉमन, 5 नंबर आपका एनओ। ठीक है, तो मान लीजिए यहाँ पे आपकी Relay है, Relay का मैं बेस का सर्किट डायग्राम बना रहा हूँ, ये Relay की पिन है। हम्म। चलिए फ्रेंड, अब हम क्या करेंगे, जैसे कि अभी तक मैंने आपको बताया था load के साथ हम सीरीज में कनेक्ट करते हैं। अब मान लीजिए आपकी पहले Relay रोल लोड होगी और इस Relay के थ्रू हम कोई भी अपना load operate कराएंगे। तो सबसे पहले हमने कनेक्शन किया, ब्राउन वाले वायर को हमने डायरेक्ट दे दिया लाइव वायर, मतलब 220 वोल्ट सप्लाई दे दी। और जो इसका ब्लू वाला वायर है फ्रेंड, उस ब्लू वाले वायर को क्या कर दिया मैंने, 14 नंबर पॉइंट, ये आपका 14 नंबर पॉइंट मान लीजिए Relay का, इससे कनेक्ट करा दिया ब्लू वाले वायर से। हाँ, अब क्या हो गया, एक तरह से फेज वायर हो गया। फेज क्यों हो गया, जैसे इसके सामने टारगेट आएगा फ्रेंड सेंसर के आगे, मान लीजिए कोई भी आपका टारगेट आया तो हमने इसको 220 वोल्ट दिया हुआ है, जो मैंने आपको यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझाया था, तो हमें ब्लू वाले वायर पे भी क्या मिलेगा, लाइव वोल्ट, तो यहाँ भी हमें लाइव मिलेगा, और इस लाइव को मैंने करा दिया 14 नंबर पॉइंट के साथ। अब ये आपका 13 नंबर जो पॉइंट है ये वाला, इसको हम क्या देंगे, न्यूट्रल। तो ये आपका यहाँ से आ रहा है न्यूट्रल, इसको मैं डायरेक्ट दे दूंगा 13 नंबर पॉइंट के साथ। तो क्या होगा फ्रेंड, यहाँ से आपको न्यूट्रल डायरेक्ट दे दिया, जैसे ये कोई भी लोड टारगेट इसके सामने आता है सेंसर के आगे, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा 220 वोल्ट और न्यूट्रल आपको मिल रहा है, तो Relay आपकी ऑपरेट हो जाएगी, एलईडी ब्लिंक कर जाएगी। अब ये Relay तो हमने ऑपरेट करा दिया फ्रेंड, अब हम समझते हैं कैसे हम एक लोड को ऑपरेट कराएंगे इस Relay के थ्रू। मान के चलिए ये आपका कोई भी बल्ब है, इसको ही हमें ऑपरेट कराना है, तो किस तरह से आप कराएंगे। अब किसी भी लोड को ऑपरेट कराने के लिए अगर एसी लोड है आप उसे फेस देंगे और न्यूट्रल देंगे। तो न्यूट्रल तो हमने डायरेक्टली यहाँ से दे दिया, जैसे मैंने आपको बताया था जो नौ नंबर आपका पिन है वो कॉमन है। तो जैसे कि नौ नंबर पिन है, इसको मैंने डायरेक्टली कनेक्ट करा दिया बल्ब के दूसरे वाले टर्मिनल से जिस पे हम फेस देंगे। न्यूट्रल हमने यहाँ से दे दिया है, ठीक है। अब क्या करेंगे फ्रेंड, एनओ पिन है, ये पाँच नंबर पिन मान लीजिए आपकी, ये पाँच नंबर पिन है, ये कौन सी है, एनओ, कौन सी पिन, पाँच नंबर। यहाँ से मैं डायरेक्टली फेज जो सप्लाई का आ रहा है इससे हम फेज दे देंगे। अब क्या होगा फ्रेंड, ये कंप्लीट हो चुकी है वायरिंग। जैसे ही हमारा लोड आएगा, टारगेट आएगा, सॉरी टारगेट आएगा किसके आगे, सेंसर के आगे, तो यहाँ से हमें दो सौ बीस मिल जाएगा चौदह नंबर पिन पे, और न्यूट्रल हम दे रहे हैं तो डायरेक्टली आपकी रिले ऑपरेट हो जाएगी। जैसी रिले ऑपरेट होगी, नौ नंबर और पाँच नंबर क्या है हमारे, एनओ है, पाँच एनओ है, नौ नंबर आपका कॉमन है। रिले ऑपरेट होगी किस में बदल जाएगा, एनसी में, जो कि अभी इस तरह के कॉन्टैक्ट हैं ओपन, वो किस में कनेक्ट हो जाएंगे, एनसी में। तो ये जो फेज आपका जा रहा है इसके साथ कनेक्ट हो जाएगा, इस वायर से फेज जाएगा आपके बल्ब पे, और यहाँ से आपको न्यूट्रल मिल जाए तो आपका बल्ब ग्लो हो जाएगा। इस तरह से हमारी पूरी वायरिंग होती है AC two wire proximity sensors की। वीडियो थोड़ा लेंदी है फ्रेंड, लेकिन मैंने पूरा बेसिक और डिटेल में आपको समझाया है कैसे कनेक्शन करते हैं, कि क्यों हम रिले यूज़ करते हैं, हम क्यों सीरीज में कनेक्ट करते हैं सेंसर को। इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट बचता है फ्रेंड्स तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए, मैं आपके डाउट दूर करने की पूरी कोशिश करूंगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो फ्रेंड लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, and please don't forget to subscribe my channel.